सो Dragon King के एक और नए एपिसोड में आपका स्वागत है। चलो बगैर किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हमारा एपिसोड नंबर 25। लेकिन अभी तक वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले वो कर दो, क्योंकि बाद में आप करोगे नहीं। चलो स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देरी के। सो यहाँ पर सब लोग परेशान हो रहे थे कि चिन्यू अभी तक आई क्यों नहीं, क्योंकि रात में ही वो लोग युद्ध के लिए गए थे। क्यों क्योंकि अपनी बिंदास मिठाई खा रही थी। उसे देखकर जो है वो बोलता है कि यार तुम ऐसे सिचुएशन में इतने आराम से कैसे जा सकते हो? तो बोलते हैं मुझे पता है कि अपनी चिन्यू जो है वो काफ़ी स्मार्ट है और लड़ने में वो काफ़ी स्किल्स है उसकी। सो तभी हमारा चिन्यू का जो अंकल होता है वो घबराए हुआ आता है और सारी बात बताता है कि वो नीचे गिर चुकी है। तभी क्यों बोलती है क्या जो लोगन है वो वहाँ पर था कि नहीं, लोंगयान? तो बोलता है कि हाँ, लोंगयान भी उसे फॉलो करते हुए नीचे कूद चुका होता है। तो वो लोग तो डरे हुए होते हैं, लेकिन क्योंकि उनको पता आता है कि जब Dragon King हो साथ तो डरने की क्या बात है। सो अपना Dragon King उसे बचाकर एक गुफा में लेकर जाता है, जहाँ पे वो देखता है कि उसके हाथ काफ़ी चोटिल हो चुका है। Then वो अपनी शक्तियों से उसे हील करने की कोशिश करता है, लेकिन उसे काफ़ी तकलीफ़ होती है, तभी वो उसके घाव को भर देता है। सो थोड़ी देर बाद अपनी चीनियों को होश आता है। Then वो अपने आप को गुफा में पाती है, बोलती है मैं यहाँ पे कैसे आई हूँ? और वो देखती है कि मेरे हाथ तो ठीक हो गए हैं, ये कैसे हो चुका? मैं मुझे अच्छे तरीके से याद है मैं जब गिरी थी तो मेरे हाथों में काफ़ी ज़्यादा चोट लगी हुई थी। सो तभी वहाँ अपना Dragon King आ जाता है। तो अपनी चीनी पूछती है भाई तुम यहाँ कहाँ से आ गए? सो वो बोलता है कि दुश्मनों ने मुझे भी वहाँ से धक्का दे दिया और मैं अच्छा हुआ वहाँ पे मुझे पेड़ के कुछ लते मिल गए थे जिसके द्वारा मैं बच गया। लेकिन अपनी चीनियों को अच्छे से याद है कि Dragon King उसके पीछे जानबूझ के कूदा हुआ था। तो पूछता आप भूखी होंगी, ये लीजिए थोड़े फ्रूट खा लीजिए। तो वो बेर लेकर आता है उसके लिए। तो चीनी उसे लेती है और बहुत ही मज़े से काटती है और एक स्माइल करती है अपने चेहरे पे कि भाई तुम ही हो, मैं पहचान गई हूँ तुम्हें। सो Dragon King का दोस्त पूछता है Dragon King अभी ड्रैगन पुल में क्यों नहीं आया? Then वो एल्फी किंग बताता है कि वो अपने मतलब चीनियों के साथ में है और उसके साथ जितनी देर रहेगा वो उतनी ही ज़्यादा उसके साथ खुश रहेगा। सो वो बोलता है कि लगता है आप Dragon King को बहुत अच्छे से समझने लगे हो, और आपका क्या चल रहा है, आपका आपकी छोटी सी बर्ड के साथ कैसा रिश्ता चल रहा है? तो बोलता है तुम्हें इस बारे में जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। Then वो बताता है कि Dragon King और चीनियों का जो रिश्ता है वो दूसरा है, लेकिन आपका और उस बर्ड एल्फ के साथ जो रिश्ता है वो बहुत अलग है। आप अमर हो लेकिन वो उसकी जीवन वो अमर नहीं है, वो 400 से 500 साल ही जिएगी, तो आपको उससे ज़्यादा मन लगाने की और दिल लगाने की ज़रूरत नहीं है। सो उसका पूरा मतलब ये था कि भाई तुम अमर हो लेकिन वो अमर नहीं है, और बाद में ये दर्द तुमसे सहा नहीं जाएगा, इसीलिए मैं तुमसे ये बात बोल रहा हूँ, इस बात को इतना सीरियस मत लो। और दूसरी तरफ और Dragon King अपनी पावर से वहाँ थोड़ी सी आग जलाता है, लेकिन तभी उसे थोड़ी तकलीफ़ महसूस होती है। तभी वहाँ अपनी चीनी आ जाती है और वो बोलती है कि पता नहीं मेरे बगैर मेरे सेना का क्या होगा। सो Dragon King समझाता है उसकी टेंशन मत लीजिए आप, आपकी सेना में बहुत काबिल लोग हैं। तो वो बोलते हैं हाँ मैं भी लगता है मैं बहुत ही ज़्यादा सोच ली हूँ, मेरे अंकल और जियांग काफ़ी समझदार है, वो उसके ज़रूर संभाल लेंगे कि आगे क्या ही करना है। बट अब हमारी सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि हम इस ऊंची इमारत मतलब चौ मतलब पहाड़ से कैसे यहाँ से बाहर निकलेंगे। सो then अपनी चीनी पूछती है अच्छा सच बताना कि तुम जानबूझ के मेरे पीछे उस वहाँ से कूदे थे ना। Then वो अपना Dragon King शर्माते हुए बोलता है कि ये मेरा कर्तव्य है, इसलिए मैं वहाँ से कूदा।
ध्यान अपनी चीनी उसके पास जाती है और उसको फिर से कंधे पे उसे थपथपाती है। तो जब उसके कंधे पे उसका हाथ रखा होता है तो Dragon King उसे अपने हाथों से पकड़ के उसे अपने हाथों में ले लेता है। तो ये चीज़ देखकर चीनी कुछ बोलती नहीं है, बस उसे देख के स्माइल कर रही होती है। तो अचानक से Dragon King देखता है बाप रे ये मैंने क्या कर दिया। तो वो बोलता है माफ़ कीजिएगा मैं कुछ सोचने लगा था इसीलिए इससे गलती हो गई मेरे से। सो दूसरी तरफ अपनी क्यों किंग जो होती है उसने अपने स्कार्ट को इंजर्ड तो कर लिया था, तो उसे लगा था कि अब वो निकल गया होगा। तो वो देखती है कि अरे ये तो अभी भी है, मेरे इतने सारे दर्द हैं, इतने सेक्रीफाइसेस किए पर इससे कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ, अच्छी। उसके बाद वो अपने फिर से मारने लगती है, तभी एलपी किंग वहाँ पे आके उसके हाथों को पकड़ लेता है। सो जहाँ उसने अपने हाथ से मारा था नहीं उसे वहाँ पर प्यार से वो सहलाने लगता है। सो ये सब देखकर वो थोड़ी सी शौक हो जाती है और फिर से वो उसके प्यार में खोने लगती है। तो फिर अरे होश में आओ, होश में आओ, ये पहली बार ऐसी नहीं है जो ये कर रहा है, तुम्हें फिर से बेवकूफ़ बनने की ज़रूरत नहीं है। सो एलपी किंग फिर से समझाता है तुम्हारा जो स्कार है वो बहुत ही स्पेशल है। स्पेशल मतलब क्या है, अगली ही बोलना चाह रहे हो ना। सो फिर वो मनी मन बोलती है आपके पास बहुत ही खूबसूरत सा चेहरा है, इसलिए आप मेरी समझ मतलब प्रॉब्लम समझ नहीं सकते। तभी वो उसके चेहरे की तरफ देखती है और बोलती है कि यार इसका चेहरा सच में इतना खूबसूरत है। बोलता है लिसन, तुम्हें ये सब चीज़ें फालतू करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें इमॉर्टल बनना है, ठीक है। मतलब तुम्हें जैसे Dragon King को वो स्ट्राइक फेस करनी पड़ती है इमॉर्टल बनने के लिए, ऐसे बर्ड के लिए भी होती है कुछ चीज़ें। तो बोलता है तुम्हें मैं ये किताब दे रहा हूँ, ये किताब को तुम्हें पढ़ना है और सारी की सारी चीज़ें याद करनी है जिससे तुम भी इमॉर्टल बन सको। मतलब मुझे ये सब करने की क्या ज़रूरत है, तुम तुम ऐसा नहीं करोगे तुम हमेशा के लिए साथ कैसे रहेंगे। ये सब सुन के वो शौक हो जाती है। फिर वो देखती है किताब, बाप रे ये सारी इतनी चीज़ें ये मैं कैसे याद करूँगी, इतने सारे वर्ड्स हैं। तुम्हें सभी इसे याद करना पड़ेगा और मैं आके इसे दोबारा तुमसे पूछूंगा और तुमने जवाब नहीं दिया तो मैं तुम्हें सज़ा दूंगा। और ऐसे करके वहाँ से चला जाता है। हाँ, अगर मुझे आपका हमेशा मैडी बनना है तो मेरा इसमें क्या फ़ायदा, मुझे नहीं कोई अमर अमर बनना है। उसके बाद वो किताब को फेंक देती है। सो, दूसरी तरफ अपना डोंगलो का जो जनरल होता है उससे मिलने कोई आता है और वो ये कोई नहीं उसकी ये बहन होती है जो कि राजकुमारी होती है। तो वो इसे बोलती है तुम बाहर जा सकती हो और बताता है कि जो अपनी चिन्यू है वो मतलब गिर चुकी है, क्लाइंब मतलब माउंटेन से गिर चुकी है और हो सकता है वो मर गई हो। तो तुम्हें मेरा ये बस एक काम करना है, तुम्हें ये अफवाह फैलानी है कि वो मरी नहीं है, वो वहाँ से भाग गई है, राजा को धोखा दे के डर के भाग गई है। तो पूछती है क्यों, ये क्यों करना है, क्यों तुम सच में ये जानना चाहती हो क्यों, तुम्हें अपने भाई की आँख के बदला नहीं लेना है, तुम्हें याद नहीं किस तरह उसने मेरी आँख फोड़ के सबके सामने मुझे बेइज्जत किया था, तुम्हें यह करना होगा, समझे ना। सो उसकी दोस्त जो जिन होती है वो बाहर ये सब चीज़ें सुन रही होती है। एल्सो मतलब वो सोचती है, फिर मतलब मनी मन बोलती है कि चिन्यू कहाँ पर हो तुम। सो दूसरी तरफ अपने जिन्यू जो बोलती है कि Dragon King मतलब Dragon King नहीं बोलती है, बोलती है कि हम लोग को फाइंड करना पड़ेगा कि रास्ता कब तक हम लोग यहाँ पे भटकेंगे, तुम उस तरफ जाओ मैं उस तरफ जाऊँगी और शाम के वक्त हम लोग यहाँ पर आकर मिलेंगे।
सो इस तरफ आती है तो देखती है यार यहाँ पर तो कोई भी लता नहीं है जिसे Dragon King बोल रहा था कि मैं उसे पकड़ के मैं यहाँ पर बचा हूँ। इसका मतलब वो झूठ ही बोल रहा था। सिंपल सी बात है, वही Dragon King है। और यहाँ पत्थरों पे सिवाय झाड़ियाँ के अलावा और तो कुछ है ही नहीं। सो इस बात से वो बहुत ही ज़्यादा स्माइल करती है और सोचती है कि जब भी वो मेरे पास था तो इतने सारे तीरों ने मुझे कुछ नहीं किया। अब मुझे लग रहा है उनके निशाना नहीं ख़राब था, असल में सब वो Dragon King का ही कमाल था। सो मैं जो सोच रही थी वो बिल्कुल सही है, तुम पक्का Dragon King ही हो, पर तुम ये बात मानते क्यों नहीं हो। दूसरी तरफ Dragon King यहाँ पर आकर कुछ उगाने की कोशिश करता है जिसके सहारे वो लोग ऊपर चल जाएं, या फिर लतें उगाने की कोशिश करता है या कुछ भी, लेकिन वो तभी मतलब जादू का इस्तेमाल ज़्यादा कर नहीं पाता है, उसके मुंह से खून फेंक देता है क्योंकि यार अभी वो उसके 49 डेज़ ख़त्म नहीं हुए थे। और दूसरी तरफ हमारे क्वीन किंग को यहाँ पर बना किया जाता है कि ये तुम चीनी हो, ऐसा बिहेव करो ताकि लोगों को पता ना चले कि यहाँ पर वो मिसिंग है। और वो यहाँ इस बात से बहुत गुस्सा होती है, बोलती है मैं फूल सी लड़की हूँ, आपको ने मुझे इतना भारी वो, वो पहना दिया सूट, ये कैसे आपने सोच लिया मुझे बताओ, और मैं कहाँ से चीनी लग रही हूँ, मतलब जनरल चीनी लग रही हूँ। <laughs> सो बोलते प्लीज़ हमारे लिए सब कर दो। तो जी इसमें तो वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी, बहुत ही ब्यूटीफुल सी लग रही थी। सो जियांग बोलता है कि यार हमें जल्दी से जल्दी उसे फाइंड करना पड़ेगा, ऐसे हम लोग नहीं रह सकते हैं। दूसरी तरफ अपनी चीनियों होती है वो अपने सैनिकों की मौत पे बहुत ही ज़्यादा दुख व्यतीत करती है, उसे बहुत बुरा लगता है कि मैं उनके लिए कुछ कर नहीं पाई। इधर अपने Dragon King का 49 डेज़ ख़त्म हो जाता है भाई, अब वो जादू इस्तेमाल करता है तो अब तो भाई कुछ अलग ही Dragon King देखने को मिलेगा हमें। सो चेन्यू इस बात से फिर सोचते सोचते बाहर आती है, उसका मन बहुत ही उदास रहता है। देन अपना Dragon King वहाँ पे आके पूछता है कि आप इतनी रात को अभी भी जग रही हो, तो वो बोलती है कि मैं अपने ड्रैगन मतलब अपने सोल्जर्स के लिए कुछ नहीं कर पाई, मुझे इस बात के लिए बहुत बुरा लग रहा है। सभी वहाँ पर एक, अ, ड्रैगन फ्लाई जो होता है वो आता है उसके पास, ड्रैगन फ्लाई कहे या फिर फायर फ्लाई जो है हमारी चीनियों के पास आता है, जो कि उसके हाथों पे बैठता है और उड़ के चला जाता है। सो एक काम वो क्या करता है Dragon King, बहुत सारे जानते हो आप ड्रैगन के उसके साथ क्या वापस आ गए, वो बहुत सारे फायर फ्लाइज को लेकर आ जाता है क्योंकि वो जानता है चीनियों को इससे बहुत ज़्यादा खूबसूरत मतलब खुशी मिलती है। वो देखती है, वो बोलती है वाह बहुत खूबसूरत है। सभी वो बोलता है कि तुम जानते हो मतलब जनरल आप जानती हैं कि जो फायर फ्लाइज का जीवन काल होता है वो बस 7 दिनों का होता है, लेकिन इतनी 7 दिनों में वो लोग इतना चकमा इतना अपने आप को रोशन कर लेते हैं, इतना खुश रहते हैं कि बाकी चीज़ें से उन्हें मतलब मतलब ही नहीं रहता कि उनके पास इतना कम दिन है। सो बस हमारे सोल्जर भी उसी तरह है, जितना जीवन इन्होंने इस धरती पे बिताया है उतना अपने साम्राज्य के प्रति, अपने जनरल के प्रति, अपने राजा के प्रति उन्होंने समर्पित कर दिया है और हंसते खेलते इस दुनिया से चले गए हैं। सो ड्रैगन फ्लाइज या फायर फ्लाइज की तरह जहाँ भी हैं वहाँ वो भी बहुत ही खुश होंगे क्योंकि उन्होंने अपना मकसद पूरा कर लिया इस दुनिया में। सो चीनी हमारी बोलती है अच्छा एक बात बताओ, ये सब चीज़ें मुझे देखी हुई क्यों लग रही है? <laughs> अपना Dragon King बोलता है हो सकता है आपने इसे सपने में देखा हो, लेकिन उसे सब कुछ याद होता है कि भाई मैंने इसे सपने में नहीं देखा है, बट अचानक से इतनी सारी फायर फ्लाइज क्यों आ गए बता सकते हो मुझे? सो बोलता है कि आ, आ, मुझे इसके बारे में पता नहीं। सो साम्राज्य साम्राज्य में उसने अफवाह फैला दिया था वो रानी ने कि चीनी वो भाग गई है या फिर मिसिंग है। तो मिस्टर गु वहाँ पे आते हैं, बोलते हैं मुझे जनरल फांग से मिलना है। सो बोलते हैं जनरल फांग तो पहाड़ों पे से गिर गई थी, हम उन्हें ढूंढ रहे हैं पर अभी वो मिल नहीं रही है। तो बोलता है कि अच्छा वो मिसिंग है, मुझे तो लगता है उसने पीठ मतलब पीठ दिखा के भाग गया वहाँ से, और या फिर जंग छोड़ के भाग गई है या डर गई है, ऐसा बहुत चीज़ें बोलती है। सर अपना क्यों बोलती है हे मेरी जनरल ऐसी नहीं है, ठीक है, हे तो, तो तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे जवाब देने की। तो यहाँ पर बोलती है हाँ तो वो इस तरह की नहीं है, ठीक है, वो डरपोक नहीं है तुम लोगों की तरह। तो ए अपनी ज़बान को काबू रखो, मैं अभी जाके जनरल को बता देता हूँ कि वो आ, अपने युद्ध मतलब छोड़ के भाग गई है या फिर भाग गई है। तो ऐसा सोच के वो लोग पूरा डर जाते हैं कि यार उसकी मिसिंग की अगर रिपोर्ट पहुँच गई तो उसका इमेज ख़राब हो जाएगा। तभी वो क्योंकि क्या करती है, वो चाय का पोट जो होती है उठा के सीधा उसके माथे में मार देते हैं और वो भाई साहब उसे लगता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, हाँ तो क्या कर लोगे। तब तक वो भाई बेहोश हो जाता है। सो वो लोग डर जाते कि अरे तुमने ये क्या कर दिया। सो उसका अंकल बोलता है बहुत अच्छा बहुत अच्छा क्या। तो उसके बाद वो क्या करता है, एक शीशी निकालता है जो कि बोलता है इसे पिला देने से सात दिन के लिए वो अपनी याददाश्त खो जाएगा और बेहोश पड़ा रहेगा। सो इस बात से क्योंकि की बहुत तारीफ़ होती है। और साथ ही साथ वो बोलता है कि चाहे जो हो जाए लोगों को डबल कर दो, लेकिन हमें हमारी क्योंकि हमारी जनरल हमें हमें मिलनी चाहिए चाहे जो हो जाए। और दूसरी तरफ हमारा Dragon King आता है अपनी चीनियों को लेकर, बोलता है कि ये देखिए यहाँ पर एक जगह है, यहाँ से हम लोग ऊपर चढ़ सकते हैं, यहाँ दो लताएँ मिली हैं। देन अपनी जनरल बोलती है कि यार मैं तो यहाँ पर गुजरी थी, मुझे तो यहाँ कुछ नहीं दिखा, तो फिर अचानक से कहाँ से ये सब चीज़ें आ गए। ये जगह बहुत मुश्किल से ढूंढा है मैंने, हो सकता है आपको ये सब ये दिखा ही ना दिया हो, बता अच्छा ऐसा है क्या, तो ठीक है चलो चलते हैं। देन उसके बाद वो लोग उस लता को पकड़ कर वहाँ से चलना स्टार्ट करते हैं, लेकिन बीच में ही हमारी चीनियों की जो है लता होती है वो टूट जाता है। सेन then dragon की बहुत ही स्टाइल तरीके से अपनी चीनियों की वहाँ पर जान बचाता है, फिर से अपने आप को वह लपेट लेता है और जाके चीनियों को पकड़ता है और उसे मतलब अपनी बाहों में ले लेता है भाई। तो अपनी चीनियों पूरी तरीके से एकदम श्योर हो गई थी भाई कि तुम ही मेरे Dragon King हो, ये बात तुम मान लो भाई। काफ़ी <laughs> रोमांटिक सा और सीरियस माहौल था, मतलब रोमांटिक तो था ही और काफ़ी सीरियस माहौल भी था। सो उसे फ्लैशबैक किया जाता है, जिस तरह उसने अपनी आयु को उठाया हुआ था उसी तरह अपनी <laughs> भाई जनरल को भी उठाया हुआ था। सो अपनी चीनी बोलती है तुम पक्का वही हो भाई, मान लो। देन उसके बाद वो लोग धीरे धीरे से वहाँ से ब्रिज क्रॉस करके ऊपर चले जाते हैं। सो ऊपर पहुँचते हैं सारे के सारे सिपाही और सब लोग वहाँ पे उसके अंकल और जियांग भी आ जाता है। बोलते हैं हम लोगों ने बहुत तुम्हें मिस किया, अब चाहे जो हो जाए हम तुम्हें कभी किसी जंग के लिए अकेले जाने नहीं देंगे। तो वो बोलता है कि सारा शुक्रिया इसे मतलब समझ रहे हो ना किसका करना है, लोग ज्ञान का करो और इसी ने मुझे बचाया है इस वक्त। तो ये सब बोलने के बाद <laughs> ये सब बातें बोल रहे थे कि हम लोग जीत गए हैं, हम लोगों ने मतलब फ़तेह कर लिया है। तभी बोलता है तो वो फिर सोचती है कि लुंगयांग। सो वो अपना भाई Dragon King ये सब मामलों में पड़ता था नहीं, उसने अपने चीनियों को बचा लिया था और वहाँ से चला गया। तो वो लोंगयान को देखती है, वो भाई बिंदास वहाँ से चला जाता है। तो बड़े ही प्यार से उसे ढूंढती है कि भाई तुम किधर हो। सो वो वहाँ से जा रहा होता है। <laughs> सो भाई ये बहुत ही मतलब उसे देखकर बहुत ही ज़्यादा उसके दिल में फिर से वो आ जाता है कि फाइनली मैंने अपने ड्रैगन को किंग को पा लिया है। सो फाइनली हमारे जनरल मिलने की खुशी में सब वहाँ पे पार्टी करते हैं और हमारे जनरल को जानते हो आप वो कितना ज़्यादा ड्रिंक करती है। So drinking injurious to health, वैसे भी आप ये सब करते नहीं होगे मुझे पता है। देन उसके बाद ये <laughs> अपना मिस्टर गू होता है, बोलता है पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है यार मैं कोमा में कैसे चला गया सात दिनों के लिए, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। सो <laughs> अपना उसका अंकल बोलता है ये बहुत बड़ी बीमारी है, आपको इसका इलाज कराना चाहिए, पता है आपको। <laughs> उसका मज़ा ले रहा होता है भाई। सो वो देखती है कि मतलब अपनी चिन्नियों देखती है कि Dragon King वहाँ पर है नहीं। सो उसे हाथ में ड्रिंक लेकर उसे ढूंढते हुए निकल जाती है। सो वो पूरे नशे में घूम रही होती है और अपने से सोल्जरों से पूछती है तुमने लोंगयान को देखा क्या? नहीं जनरल, वो का मैंने उसे नहीं देखा। सो उसने काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक कर लिया था। तो चलते चलते वो बेहोश हो जाती है और सीधे अपना लोंगयान वहाँ पर आ जाता है और भाई अपनी चिनियों को संभाल के सीधे उसके कमरे में लेकर चला जाता है। तो भाई क्या ही ड्रामा में अब ट्विस्ट चल रहा है। अब देखो क्या मैं बस वेट कर रहा हूँ कि काश इस जन्म में भाई, अब नेक्स्ट जन्म में देख नहीं सकता, सहन नहीं कर सकता भाई। सो आपको क्या लग रहा है स्टोरी में कमेंट में बताओ मुझे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए बाय बाय।